नमस्कार सर मेरा नाम अमित कुमर सार्टिफाइड नेटिशन थरापिस्ट पांब लिंक ओन इनिवर्सिटी आज जिस विश्योई पे अब मैं वीडियो बना रहा हूं वो है किड्नी स्टोन तो किड्नी स्टोन को आप बीना ओपरेशन के कैसे रिमूब कर सकते हैं मैं यह यह ही से ट्रीटमेन पोटओकॉल फॉलो करते हैं तो हंडेट परसेंट गल के निकल जाएगा यह अगर आप सही से फॉलो करते हैं तो चलिए सुरू करते हैं पहला चीज जो आपको लेना है वो है कुल्थी का डाल पिर सूबह इंडласт में एक ग्लास पानी में चार सो अमल पानी में भीगो के राखिए रात में फिर सुभे उसको बॉयल करके आधा कर लीजिए जैसे आधा हो जाएगा फिर छान के 100 ml आपको सुभे खाली पेट पीना है आज 100 ml आपको तीन से पांच बाजे के बीच आपको पीना है फास स्टेप सेकेंड स्टेप है पूर्नर नवा पूर्नर नवा रूट पावडर आपको लेना है और तीन ग्राम डेली से चार ग्राम आपको एक काप गरम पानी में मिलाके सिफिप करके आपको पीना है चाई के तरह गरम पानी होना चाहिए और उसमें एक चामच मिलाके पहले 5-7 मिनिट ढखके रख दिजे फिर चाही के झाट कोका है पत्थर चट्टा से 3 पत्थर कनता क्यों सब्सक्राइब करके सकते हैं मैं मैं तो में बता देताँ है इस बीडिए साथ एक बच चेक करके देख सकते हैं, डियाई पी डाइट में में चीज जो है में थोड़ा सा बता देता हूं, सुभे फुरूट खाना होता है, कितना फुरूट खाना है जितने में आपका पेट ना भर जाए, आठ बाजे से लेके बारा बाजे तक सिर्फ आपको फुरूट सी आपके रहना परता है, और दोपे अर में दो प्लेट रहता है, प्लेट वान और प्लेट टू, प्लेट वान में रहता है सलाड, तो कच्छा सबजी पहले खा लेजिए, जैसे खीरा है टोमेट होगा, यह खाने के बाद आप घर का बनाया हुआ खाना, आप खा सकते हैं, ड आउन भेज बंद रहेगा, एक डिड़ माहने के लिए, और भेज में भी दूद दही पानीर बंद रहेगा, यह है में डी आपी डाइट, मैंने आपको थोड़ा सा आइडिया दे दिया, बाकिया पूरा डीटेल्स में वीडियो दिया हुआ है, एक बच्छे करके देख सकत हैं, तो यह करने से आपका किड्नी इस्टोन धीरे धीरे गल के निकल जाएगा सरीर से, तो कोई सरजरी का भी जूरत नहीं है, नहीं कोई डॉक्टर का जूरत है, शिरिफ यह वीडियो देखके भी अगर आपने डी आइपी डाइट और कड़ा बगर पी लिया, तो आपका हाथ जो फटता है, सबसे बड़ी हाथ ट्रीटमेंट यह है, कि आप पहले गरम पानी करिए, फिर जहां फट जाता है, वहाँ पर पंदरा मिनिट तक गरम पानी में हाथ को डाल के रखिए, फिर आपको जो करना है, वो है, रात में सोने से पहले यह करना है, फिर आपको ले यह चीज आपको करना है कम से कम पंदरा दिन तक करिए तो आपका प्रोब्लम सॉल्व हो जाएगा नेक्स्ट कोईस्चन है सर सुभा मैं फ्रूट खाता हूं तो पेट में आमासा होता है प्लीज सेंट में योर सजेशन देखिए आप फ्रूट खाते हैं तो आपका पेट थोड़ा सा गड़बड़ा जाता है तो इसके लिए सबसे बढ़िया ट्रीटमेंट यह है कि आप करिए अच्छान के शिप सिप करके पी लिजिए सुभे यह काड़ा पीने के बाद आप डियाइपी डाइट जो फ्रूट खाते हैं सुभे वह फ्रूट आप खा सकते हैं तो आपका जो यह प्रॉब्लम है यह नहीं होगा नेक्स्ट कॉस्चन है अमित भाया सुभे पेट स कर रहे हैं तो रात में आप एक काम करिए त्रीफाला पाउडर त्रीफाला पाउडर आप लिजिए और रात में सोने से पहले एक काप गरम पानी में एक चामच त्रीफाला पाउडर मिला के सिप सिप करके पी लिजिए फिर आप सुभे देखिए पेट साफ हो जाएगा सा रात में आपको जो करना है वो है एक गलस गरम पानी लिजिए सुबह खाली सबसे पहले यही करना है एक गलस गरम पानी लिजिए और एक निम्बू का रस निचोड़के उस पानी में मिला दीजिए फिर सिप सिप करके पी लिजिए गरम पानी थोड़ा सा गरम ज्यादा होग उसमें एक निम्बू निचोड के मिला के शिपशिप करके आपको पीना है तो आपका जो प्रॉब्लम है वो दो तीन दिन के अंदर ही ठीक हो जाएगा सर जी मेरा बेटे का एज 5 साल है रात में नींद में बेड पेर बातरूम कर देता है इसका सल्यूशन में एक लाइन में बता देता हूँ सौफ लीजीए दो काप पानी में उबल के एक कप करिए अच्छान के सिप सिप करके पी लीजीए बस ये करने से ही पहले दिन से ही उनका बेड में जो किसाब होता है वो रुक जाएगा लगबग 21 दिन करिए फिर वो पर्मानेंटली चला जाएगा नेक्स्ट कुइस्टन है लो बीपी के बारे में भी बताओ सार प्लीज लो बीपी अगर किसी को है पहले आपको ये चेक करना है कि लो बीपी में आपको कोई दिक्कत हो रहा है चक्कर बगर आ रहा है कोई भी डिसकॉंफर्ट हो रहा है तो आपका लो बीपी माना जाएगा यह नहीं कि आंकड़े के देखके मैंने treatment बता दिया फिर BP थोड़ा सा normal हो गया मतलब 120 by 80 यहीं सब मनते हैं कि यहीं normal है यहीं BP रहना चाहिए किसी का BP एक जैसा नहीं होता है, सब का BP अलग-अलग होता है किसी का जैसे height एक जैसा नहीं होता है मैं मानके चलों कि 6 foot वाला ही सही height है, जो 5 foot है उसको ठोक के बढ़ा करो जो 7 foot है उसको ठोक के छोटा करो, ऐसा नहीं हो सकता सब का height अलग है, सब का BP अलग है तो आप यह देखिए कि आप उस BP में आपका कोई भी discomfort हो रहा है या नहीं हो रहा है अगर हो रहा है तो बढ़ाने के जुरुत है, अगर नहीं हो रहा है तो कोई कुछ भी मत करिए, जो है जैसा है उसे ही रहने दीजिए ठीक है, जैसे मेरा BP लो रहता है हमेशा, मेरा BP रहता है 115, 15, 15, 15, Y, 75 तो मेरा BP रहता है, तो मेजे कोई discomfort नहीं है, तो मैं BP को बढ़ाने के कोशिस भी नहीं करता हूँ, अगर मैं कोशिस करूँ तो दिक्कत है, तो अगर आपको BP सच में काम है, तो आपको जो करना है वह है, गूर लेना है, गूर को मुह में रखके चुसना है, सुबे खाली प पिना है, ब्लैक कोफी मतलब रह कोफी पिना है, रह कोफी एक कप गरम पानी में एक चमच मिला के आपको शिप सिप करके पिना है, तो आपका BP स्टेंड बढ़ जाएगा, अगर लोग BP हुआ है, तो सच में, अगर नहीं हुआ है, अगर लगातार ये BP आपका रहता है, पापा जी को उमर 74 है, साइटिका का प्रोब्लम हो गया है, कमर के नीचे बहुत दर्द होता है, उपचार बताइए, देखिए, साइटिका का दर्द के लिए एक एक सरसाइज होता है, वो एक सरसाइज अगर कर लिया, तो दो तीन दिन के अंदर ही साइटिका का दर्द ठी करेंगे नीचे तक दरता है खिचाव जैसा दरता है तो वह नास को खुलना है जैसा जहाँ उस में ब्लड सर्कुलेसन जैसे शुरू हो जाएगा तो तुरंट उनका जो प्रॉबलेम है जो दर्द है वो relief होना शुरू हो जाएगा तो उसके लिए एक exercise है जो मैं एक short वीडियो में बताऊंगा तो आप लगे रहिए मैं cytica का दर्थ के पेन के बारे में बताऊंगा ठीक है कल रात में एक phone आया था तो एक को breathing problem हो रहा था सांस आटक गया था तो उस situation में लोग hospital के तरफ भगते हैं तो यह बहुत ही आसान टेक्निक है अगर यह टेक्निक अगर follow कर लिया तो उसमें जल्द से जल्द उनको relief मिलना शुरू हो जाएगा टेक्निक स्रिफ आपको यह होगा कि किसी का अगर सांस अटक गया किसी को सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रहा है तो यह करिए कि उनको च्यार में बिठाएए बिठा के समने के तरफ थोड़ा सा तील कर देजिए ऐस से करके तील करके रखिए मुमें अधरक ड जब तक उनका आखो से आसू न आ जाई तब तक वह चेवाना है तो यह करने से उनका जो शांस लेड़ाले में दिक्कत हो रहा है बीपी बहुत ज़्यादे अगर बहुत ज़्यादा हाटबीट बढ़ जाता है तो थोड़ासा खूल निकालना धाता थोड़ा सा सुई डालके खोल निकालना है तो उसी वक्त जो हार्टबीट बढ़ गया आता है तो धीरे-धीरे-धीरे काम होना शुरू हो जाएगा थोड़ा सा निकालना है एक दो गुंद तो यह आप कर सकते हैं और अगर बहुत ज़्यादा सांस लेने में दिक्कत है तो उ यह आप कर सकते हैं और उनको जो मैंने काड़ा दिया था वह है तूलसी का पत्ता चार-पांच तूलसी का पत्ता एक-डो काली मिर्च और पांच गराम अद्रग दो काप पानी में वहल के एक कप किया फिर चान के पिला दिया तो तुरंत उनका जो सांस लेने में दिक्कत ह हो रहा था शरीर में ऑक्सिजन का कमी हो रहा था वह धीरे धीरे बढ़ना सुरू हो जाता है और फिर वह रिलिप में आ गया बस फिर डिया पे डाइट पे डाल दीजे जूस बूस पिला यह तो वह जल से जल ठीक हो जाएंगे अगर मेरे से आप कॉंसल्ट लेना चाते हैं तो इस नमबर पर आप वाटसेप करके आप कॉंसल्ट ले सकते हैं और आपने आप आपका जो बीमारी है घर में बैटके ही आप आपना बीमारी को ठीक करवा सकते हैं यह वीडियो अगर आपको इंफर्मेटिव लगे तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करिए और क